Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि गर्भवती महिला के पैरों से कैसे पता लगाया जा सकता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है या फिर एक लड़की। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर pregnancy के दौरान गर्भवती महिला के पैरों में ये बदलाव नज़र आते हैं तो इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि उनके गर्भ में लड़का है या फिर एक लड़की। पुराने ज़माने की जो बुजुर्ग महिलाएं हुआ करती हैं, जिनको बहुत ज़्यादा अनुभव हुआ करता है, उनका अनुभव उन्होंने शेयर किया। उन्होंने कहा कि अगर गर्भवती महिला में ये लक्षण नज़र आते हैं तो इससे काफ़ी हद तक अनुमान लगाया जा सकता है कि उनके गर्भ में क्या पल रहा है, एक लड़का या फिर एक लड़की। तो कौन कौन से वो सिम्टम्स हैं, जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करके ऑल पर दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए जानते हैं पहले लक्षण के बारे में। तो सबसे पहले अगर गर्भवती महिला के पैरों के बाल बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं, साथ ही बहुत ज़्यादा स्ट्रांग सख्त नज़र आते हैं, तो माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। वहीं अगर उनके पैरों के बाल बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ते हैं, मुलायम है, सॉफ्ट हैं, तो ऐसे में माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़की पल रही है। जब भी गर्भवती महिला के अंदर एक मेल हार्मोन्स पल रहा होता है तो उसका असर महिला के बॉडी पर ज़रूर नज़र आता है। तो अगर आपके बालों की ग्रोथ बहुत अच्छे हो गए हैं, स्ट्रांग हो गए हैं, तो ऐसे में आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि pregnancy के दौरान अगर महिला के पैरों में दर्द की समस्या हो रही है तो माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। अगर महिला के दाहिने पैर में ज़्यादा दर्द की समस्या होती है तो ये गर्भ में लड़का होने के संकेत होते हैं। वहीं अगर गर्भवती महिला के बाएं पैर में ज़्यादा दर्द की समस्या होती है तो ये गर्भ में लड़की होने के संकेत माने जाते हैं। नेक्स्ट है कि pregnancy के दौरान अगर महिला के जो जांघ है बहुत भारी भारी से महसूस होते हैं उनको, तो ऐसे में उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा होता है। नेक्स्ट सिम्टम है pregnancy के दौरान अगर महिला के पैरों में बहुत ज़्यादा सूजन आ गए हैं तो माना जाता है कि जिन महिलाओं के पैरों में बहुत ज़्यादा सूजन आ जाते हैं तो ऐसे में उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा होता है। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर pregnancy के दौरान महिला चलते वक्त सबसे पहले अपने दाहिने पैर को आगे बढ़ाती हैं तो ऐसे में अंदाज़ा लगाया जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। वहीं अगर महिला चलते वक्त सबसे पहले अपने बाएँ पैर को आगे बढ़ाती है तो ये गर्भ में लड़की होने के संकेत माने जाते हैं। अगले सिम्टम के बारे में बात करें तो अगर pregnancy के दौरान महिला की जो एड़ियाँ हैं बहुत ज़्यादा फटते हैं और साथ ही उनके तलवे का जो कलर है गुलाबी नज़र आता है, तो ऐसे में माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। तो फ्रेंड्स, पैरों में मैंने इतने सारे बदलाव आपको बताए हैं जो अगर गर्भवती महिला में नज़र आता है तो इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। लेकिन इनका कोई भी साइंटिफिक प्रमाण नहीं है, तो इसे 100% श्योर ना माने। ये बस महिलाओं का अनुभव है जो मैंने आपके साथ शेयर किया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलूंगी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।